जय माता दी दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम akshaya tritiya के बारे में बात करने वाले हैं। akshaya tritiya कब मनाई जाएगी, इस वर्ष akshaya tritiya किस दिन पड़ रही है। akshaya tritiya का दिन स्वयं सिद्ध मुहूर्त माना जाता है। ये पर्व वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। हिंदू धर्म में इस दिन को बहुत खास माना जाता है। akshaya tritiya पर त्रेता युग का आरंभ हुआ था। akshaya tritiya पर विष्णु अवतार भगवान परशुराम जी और दशम महाविद्या में नवम देवी भगवती राज राजेश्वरी मातंगी का जन्मोत्सव मनाया जाता है। akshaya tritiya के दिन खरीदी गई वस्तु की लंबे समय तक समृद्धि प्रदान करती है। घर परिवार के लिए खुशहाली बनी रहती है। मान्यता है कि akshaya tritiya के दिन स्नान, दान, हवन, तर्पण आदि जो भी कर्म किए जाते हैं वे सब अक्षय हो जाते हैं। akshaya tritiya संपूर्ण पापों का नाश करने वाली और सभी सुखों को प्रदान करने वाली मानी गई है। इस साल 2023 में akshaya tritiya की डेट को लेकर लोगों में कंफ्यूजन है। आइए जानते हैं akshaya tritiya की सही तारीख, शुभ मुहूर्त क्या है। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि 22 अप्रैल 2023 को सुबह सात बजकर उनपचास मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 23 अप्रैल 2023 को सुबह सात बजकर सैतालीस मिनट तक रहेगी। पंचांग के अनुसार 22 अप्रैल को तृतीया तिथि अधिक समय तक रहेगी। इस कारण इस वर्ष akshaya tritiya 22 अप्रैल को मनाई जाएगी। इस दिन पूजा और खरीदारी का शुभ मुहूर्त भी प्राप्त हो रहा है। ऐसे में 22 अप्रैल को लक्ष्मी और नारायण की पूजा और मूल्यवान चीजों की खरीदारी शुभ रहेगी। वहीं akshaya tritiya पर स्नान का विशेष महत्व होता है। ऐसे में 23 अप्रैल को ब्रह्म मुहूर्त में पवित्र गंगा नदी में या पवित्र किसी भी नदी में स्नान करना पुण्यकारी रहेगा। अब जानते हैं akshaya tritiya के दिन पूजा के शुभ मुहूर्त क्या हैं। akshaya tritiya 22 अप्रैल 2023 को सुबह सात बजकर उनपचास मिनट से बारह बजकर बीस मिनट तक पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा। पूजा करने वाले साधक को पूजा के लिए 4 घंटे 31 मिनट का समय मिलेगा। तो दोस्तों, ये थी akshaya tritiya के बारे में जानकारी। मैं आशा करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आपको अक्षय तृतीया के बारे में अन्य कोई जानकारी जानना हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और ऐसी ही अन्य जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।